हेलो GATE एस्पिरेंट्स, तो आज हम बात करने वाले हैं system of linear equation के बारे में। तो system of linear equation होता क्या है? system of linear equation आपका दो चीज़ों से मिलके बना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो पहला आपका linear equation आता है, दूसरा क्या आता है, सिस्टम, राइट। तो linear equation क्या होता है, पहले linear equation को समझ लेते हैं। तो linear equation ऐसे इक्वेशंस होते हैं जो दो वेरिएबल्स के बीच में एग्जिस्ट करते हैं एंड जिसकी हेल्प से आप ग्राफ पे स्ट्रेट लाइन को क्या कर सकते हो, प्लॉट कर सकते हो, राइट। और हम इसे इजी वे में समझें तो linear equation क्या होता है, दो वेरिएबल्स के बीच के ऐसे इक्वेशंस जो आपको स्ट्रेट लाइन को प्लॉट करने में ग्राफ पे हेल्प करते हैं। लाइक एग्जांपल अगर हम यहाँ पे लें, देखिए सपोज हमारे पास कुछ इक्वेशन है five x plus three y equal to zero, ठीक है। ये आपका इक्वेशन है, यहाँ पे वेरिएबल क्या है आपका, एक्स और वाई, राइट। तो इन दोनों को आप कंबाइन करो तो यहाँ पे एक इक्वेशन बन रहा है, ठीक है, और जो कि आपका स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है, राइट। एंड यहाँ पे अब आप देखिए फाइव और थ्री है, तो इसे आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आपकी x की कोई वैल्यू आएगी और y की कोई वैल्यू आएगी। उसे आप क्या करते हो कि ये आपका x है, ये आपका y है, राइट। तो x और y इन दोनों की वैल्यूज को आप यहाँ पे प्लॉट करते हो, देन कुछ इस तरीके से मीट कराते हो, देन यहाँ पे इस तरह से आप स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करते हो, राइट। तो ये हो गया आपका क्या, linear equation, है ना। तो फिर आता है आपका क्या, सिस्टम। तो सिस्टम क्या है, सपोज आपको एक से ज़्यादा इक्वेशन दिए हो स्ट्रेट लाइन को प्लॉट करने के लिए। एक पहला इक्वेशन ये हो गया, दूसरा इक्वेशन आप suppose four x plus two y equal to zero, right. तो अब यहाँ से आप क्या करेंगे, देखिए आपके पास दो इक्वेशन है, आपको याद होगा हम इन दोनों इक्वेशंस को हम एक साथ रखते थे, फिर उसे आ, कुछ डिवाइड एडिशन मल्टीप्लिकेशन करते थे, x की वैल्यूज आती थी, फिर x की वैल्यूज रख के इक्वेशन वन या इक्वेशन टू में जिसमें मर्जी हो आपकी, वहाँ से फिर y की वैल्यू निकाल लेते थे, राइट। तो यहाँ से आपको सपोज मिली थ्री और फोर, है ना। तो यहाँ पे आप क्या करते थे, ये आपका थ्री है, सपोज ये आपका फोर है, तो इस तरह से स्ट्रेट लाइन अगेन आप ड्रॉ करते थे। तो बात ये है यहाँ पे कि अगर आपको स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करने के लिए एक से ज़्यादा इक्वेशन दिया हो तो वो आपका क्या कहलाता है, system of linear equation, है ना। अगर आप एक जनरल वे में बात करो कि सिस्टम क्या होता है, मतलब कोई भी आपको प्रॉब्लम दी है या कोई प्रॉब्लम दी है उसके आपके पास सोल्यूशंस एक से ज़्यादा है तो आप क्या बोलोगे भाई आपके पास सेट ऑफ सोल्यूशन आपके पास ज़्यादा है प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, राइट। तो सेम उसी तरीके से यहाँ पे system of linear equation है। फिर दूसरी चीज़ आती है कि भाई सिस्टम ऑफ यहाँ पे तुमने देखिए बात कर ली कि what is system of linear equation, right. अब ये भी ज़रूरी है कि why we use system of linear equation, okay, why we use system of linear equation. तो system of linear equation का यूज हम इसलिए करते हैं ताकि हम ये पता लगा सकें कि जो हमारे पास सिस्टम है वो कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। मतलब फाइन क्या consistency और कंसिस्टेंट और दूसरा इनकंसिस्टेंट। मतलब आपके पास जो सिस्टम है, ठीक है, सपोज यहाँ पे जो इक्वेशंस हैं ये आपकी कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए बात आती है कि कंसिस्टेंट क्या होता है। तो कंसिस्ट कंसिस्टेंट का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास कोई सिस्टम ऑफ इक्वेशन है, ओके, तो उसके पास at least one solution exist होना ही होना चाहिए। मतलब जो आपके को इक्वेशन मिल रही है उसकी एक पॉसिबल सोल्यूशन ज़रूर आना चाहिए, तभी वो सिस्टम क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा, अदरवाइज वो इनकंसिस्टेंट होगा, है ना। तो यहाँ पे मैं आपको लिख देती हूँ, if in any system of equation at least one solution exist, okay, one possible solution जरूर एग्जिस्ट करना चाहिए। यहाँ पे आप एग्जांपल देखिए, जैसे two x equal to zero है, two x equal to zero है, राइट। तो यहाँ से अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपको x की कुछ वैल्यू मिलेगी। मैं यहाँ पे सपोज करती हूँ कि x की वैल्यू मुझे ज़ीरो मिलेगी, मतलब एक मुझे सोल्यूशन ज़रूर मिल रहा है, ऐसा नहीं कि मुझे एक भी सोल्यूशन यहाँ पे नहीं मिला है, राइट। यहाँ पे मैं x इक्वल टू ज़ीरो रखूंगी तो ये पूरा का पूरा इक्वेशन आपका ज़ीरो हो जाएगा, राइट। तो मुझे एक पॉसिबल सोल्यूशन मिल रहा है, राइट। अब बात आती है कि आपका इनकंसिस्टेंट क्या होता है। इनकंसिस्टेंट मतलब ऐसा सिस्टम ऑफ इक्वेशन जहाँ पे आपको एक भी सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है, right. If in any system of equation no solution exist, okay, नो सोल्यूशन एग्जिस्ट, वो आपका क्या कहलाता है? इनकंसिस्टेंट और कंसिस्टेंट मैंने आपको बताया, जहाँ पे एक सोल्यूशन ज़रूर एग्जिस्ट होना चाहिए, राइट। तो आई होप यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। Let me take another page. तो हमने ये देखा कि कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट क्या होता है, बट वहाँ पे आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, सिस्टम ऑफ इक्वेशंस की मैं बात कर रही हूँ, है ना। वहाँ पे एक से एक सोल्यूशन आपको एग्जिस्ट होना चाहिए, बट हमें ये अब ये कैसे पता लगेगा कि हमारे पास जो सोल्यूशन है वो किस टाइप का सोल्यूशन मिल रहा है। एक सोल्यूशन तो है, बट वो किस टाइप का सोल्यूशन है। तो उसके लिए system of linear equation के अंदर दो चीज़ें आती हैं। क्या? पहला तो आता है आपका homogeneous system of linear equation, homogeneous system of linear equations. दूसरा आता है कि आपका non homogeneous system of linear equation. Okay, तो जो सॉल्यूशंस है आपके वो होमोजीनियस हो सकते हैं या तो नॉन होमोजीनियस हो सकते हैं, है ना। तो अब होमोजीनियस क्या होता है, नॉन होमोजीनियस क्या होता है, इसे अब थोड़ा सा जान लेते हैं। तो यहाँ से देखिए, सपोज हमारे पास कोई linear equation है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ four x minus five y equal to zero, three x plus four y equal to zero, ठीक है। एंड यहाँ पे मेरे पास दो इक्वेशंस और हैं, उसे भी लिख लेते हैं। मैं सेम लूँगी यहाँ पे, four x minus five y equal to seven and three x plus four y equal to ten. Okay, तो पहले हम ये पहले linear equations की बात करेंगे, फिर हम दूसरे सिस्टम ऑफ इक्वेशन की बात करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं जो मेरे पास ये दो इक्वेशंस हैं, क्या मैं इन्हें matrix फॉर्म में लिख सकती हूँ? बिल्कुल लिख सकती हूँ। तो इसका matrix फॉर्म क्या होगा? इसका matrix फॉर्म क्या होगा? फोर माइनस फाइव थ्री और प्लस फोर, राइट। एंड यहाँ पे देखिए क्या लिख सकते हैं हम, यहाँ पे x और y लिख सकते हैं। अगर मैं लिख दूँ तो क्या ये गलत हो जाएगा? नहीं, हम इसे लिख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करेंगे फोर और फाइव को तो आपको पहली इक्वेशन मिलेगी, थ्री फोर को आप एक्स वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको दूसरी वाली इक्वेशन मिलेगी, है ना। एंड इक्वल टू क्या है आपका यहाँ पे जीरो है। इस तरह से हम इसे कुछ लिख सकते हैं। पहले वीडियोस में जहाँ जहाँ पे हम rank निकाल रहे थे, matrix के बारे में पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से हमें इस इक्वेशन से इस फॉर्म में आते हैं, राइट।
तो आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी अभी तक। तो इसे हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और क्या हम इसे कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं क्या? किस तरीके से? अगर मैं ये वाली जो मेरी matrix है, let me change the colour, okay, जो मेरी ये matrix है, क्या मैं इसे नाम दे सकती हूँ ए? बिल्कुल दे सकती है, नाम देने में क्या है, है ना। एंड जो दूसरी वाली matrix है आपकी, ठीक है, इसे हम नाम दे सकते हैं क्या? सपोज मैंने यहाँ पे इसे नाम दे दिया एक्स, एंड ये तो आपकी ज़ीरो matrix है, तो आप इसे नाम दो या ना दो, ये भी आपकी ज़ीरो matrix ही रहेगी, ठीक है। तो हमने इसे एज इट इज़ छोड़ दिया है। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं क्या कुछ इस तरीके से, A x equal to zero लिख सकते हैं ना, क्योंकि हमें तो पता है यहाँ पे डिफाइंड है कि ए matrix क्या है आपकी, ये है, एंड एक्स क्या है आपकी, ये matrix है, राइट। तो A x equal to zero हमें यहाँ से फॉर्म मिल गया है ना। तो जो ये A x equal to zero है, यही आपका क्या कहलाता है, homogeneous system of linear equation, homogeneous system of equations, right. अगर आपको कोई भी matrix इस फॉर्म में दी है A x equal to zero, मतलब ए matrix दी है और एक्स matrix दी है, तो इसका मतलब वो आपसे क्या पूछ रहा है, वो आपको क्या बोल रहा है कि ये भाई homogeneous system of equation है, राइट। इसी तरीके से हम अब देखते हैं कि non homogeneous system of linear equations कैसे आते हैं, कैसे बनते हैं हमारे linear system of linear equations के अंदर। देखिए हमारे पास ये दो इक्वेशंस दिए हुए हैं, राइट। तो इनका अब हम निकालें तो matrix फॉर्म क्या होगा, इनका matrix फॉर्म कैसे लिख सकते हैं, सेम इसी तरीके से लिख सकते हैं, four minus five three four, right. यहाँ पे क्या है आपका एक्स और वाई, बट देखिए यहाँ पे आपको कुछ वैल्यूज दी हुई हैं, तो यहाँ पे ज़ीरो नहीं दिया हुआ है, राइट, ये आपको ध्यान देना है, सेवन और टेन। तो अगेन हम यहाँ पे नाम लिख लेते हैं, ये जो वैल्यू है इस, इसे हम नाम दे सकते हैं यहाँ पे ए, अगेन इसे आप नाम दे सकते हो एक्स, जैसा हमने यहाँ पे दिया, ठीक है। मैं सेम नेम यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ताकि हमें कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए हमने कहा था कि आप इसे ज़ीरो भी नाम देंगे तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट यहाँ पे देखिए आप इसे ज़ीरो नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे कुछ आपको कांस्टेंट वैल्यूज दी है, राइट। तो हम यहाँ पे इसे नाम दे देते हैं बी, है ना। तो क्या हम इसे आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं क्या, A x equal to B, है ना। एंड यहाँ पे देखिए ये क्या है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, है ना। यहाँ पे आपको कांस्टेंट matrix मिल रही है, है ना। तो ये ही आपका क्या कहलाता है, non homogeneous system of linear equation, non homogeneous system of equation. मतलब अगर आपको कोई matrix दी है A x equal to B के फॉर्म में, इस तरह से कुछ, ठीक है, या नॉट इक्वल टू जीरो है, तो मतलब वो आपसे बोल रहा है कि भाई ये non homogeneous system of equation है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। आई होप यहाँ से आपको अब ये पता चल गया है कि homogeneous system of equation क्या होता है और non homogeneous system of linear equation क्या होता है या कैसे बनते हैं हमारे सिस्टम ऑफ इक्वेशंस के अंदर, है ना। तो फिर अब यहाँ से अगेन बात आती है कि देखिए अब ये जो हमारे पास दो फॉर्म निकल, ये जो दो हमारे पास सिस्टम ऑफ इक्वेशंस निकल के आए हैं, होमोजीनियस और non homogeneous system of linear equations के अंदर इसकी क्या ज़रूरत पड़ी? तो भाई इसकी ज़रूरत ये पड़ी है कि हमें यहीं से पता चलेगा कि हमारा जो ये, हमारे जो इक्वेशन है ये दोनों, ये आपके कितने कंसिस्टेंट है और कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। मतलब जो सोल्यूशन हमें मिलेगा इनको निकालने पे वो कितने हैं, मतलब वो किस टाइप के सोल्यूशन है, सोल्यूशन एग्जिस्ट कर भी रहा है एक्चुअली में कि नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर सोल्यूशन सोल्यूशन एग्जिस्ट हो रहा है तो वो किस टाइप का है, मतलब इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन है या मैनी सोल्यूशन है। जैसे मैंने आपको बताया हमें एक वैल्यू मिल रही है, पॉसिबल सोल्यूशन मिल रहा है, या एक से ज़्यादा इनफाइनाइट सोल्यूशन मिल रहा है, ठीक है। तो वो हम होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस के अंदर देखते हैं। इसमें हमारी कुछ कंडीशंस होती हैं, ठीक है, वो कंडीशंस हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये एक जस्ट जनरल आइडिया है कि होमोजीनियस के कैसे बनते हैं, नॉन होमोजीनियस कैसे बनते हैं हमारे सिस्टम ऑफ इक्वेशंस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको प्रूफ किया नॉन होमोजीनियस और homogeneous system of इक्वेशंस कैसे निकलते हैं, ठीक है। इनकी कंडीशन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। बट यहाँ से दो चीज़ें और जान लेते हैं। देखिए ये जो matrix है आपकी ए, इसको आप बोल सकते हो कि ये आपकी क्या है, नॉर्मल matrix है। मतलब जो ए है यहाँ पे, इसको आप क्या बोल सकते हो, matrix, है ना। और आप बोल सकते हो coefficient matrix, coefficient matrix, okay. जो यहाँ पे आपका x है ये आपका कहलाता है matrix और वेक्टर matrix, आप वेक्टर matrix भी आप इसे बोलते हो, और आप इसे बोल सकते हो क्या, अननोन, ठीक है। ये तो आपकी जीरो matrix है ही, बट यहाँ पे देखिए ए जो है आपका यहाँ पे क्या है, सेम matrix और कोफिशिएंट matrix है, एक्स अगेन आपका वेक्टर और matrix है, आप बोल सकते हो वेक्टर matrix है। बट देखिए यहाँ पे जो बी है आपका, ये क्या है? ये आपका कांस्टेंट matrix है, ओके। इसे आपको ध्यान में रखना है। बी आपका क्या है? कांस्टेंट matrix है। इसे आप वेक्टर matrix, वेक्टर और matrix नॉर्मल भी बोल सकते हो, बट जनरली हम इसे बोलते हैं ये कांस्टेंट matrix आपकी, बिकॉज यहाँ पे आपको कांस्टेंट दिया हुआ है, है ना। तो यहाँ पे देखिए जो हम बात कर रहे थे कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट की, ये हमारा होमोजीनियस और non homogeneous system of equations में भी एग्जिस्ट करता है, करता है, ठीक है। यहाँ पे जो हम सिस्टम ऑफ इक्वेशन की बात कर रहे हैं वो हमारे होमोजीनियस और non homogeneous system of equation की बात कर रहे थे, है ना। तो अब यहाँ से एक क्वेश्चन और आता है कि why we use homogeneous और non homogeneous of equation for given system of linear equation, है ना। अब हम होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस जो हमारा गिवन है, ठीक है, सिस्टम ऑफ इक्वेशन, वो हम क्यों यूज कर रहे हैं ना। होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस हम क्यों यूज कर रहे हैं, हमें क्यों यूज करना है सिस्टम ऑफ linear equation के अंदर। अगेन हमें कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट पता करना है, मतलब consistency और इनकंसिस्टेंट, inconsistency पता करना है हमारे इक्वेशन के बारे में, कितना वो हमको सोल्यूशन एग्जैक्ट प्रोवाइड कर रहा है, क्या हमें सोल्यूशन दे भी रहा है कि नहीं दे रहा है। यही चीज़ हम सेम rank में निकालते थे, अगर आपको याद होगा पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि rank हम किस लिए फाइंड करते हैं, इसलिए फाइंड करते हैं ताकि हमें ये पता चल सके कि जो हमारा गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो हमें कितने टाइप के सोल्यूशन प्रोवाइड करने वाला है, है ना। टाइप ऑफ सोल्यूशन, कितने टाइप के सोल्यूशंस पता करने वाला है, है ना, for a particular system of equation. मतलब हमें वहाँ पे देखिए rank मिलती थी, राइट, वन टू थ्री फोर, ये आपका ऑर्डर ऑफ किस पे डिपेंड करता था, आपके इक्वेशन या ऑर्डर ऑफ matrix पे डिपेंड करता था, है ना। जीरो matrix कभी नहीं आएगी, ये मैंने आपको हमेशा से बोला। तो rank जो हमें मिलती थी कुछ इस तरीके से मिलती थी, तो ये हमें ये बताता था अगर तीन आ रही है तो मतलब वो हमें ये बता रहा है कि इसके तीन पॉसिबल सोल्यूशन बन सकते हैं, है ना, इसके तीन पॉसिबल सोल्यूशन है इस इक्वेशन के। फोर आती थी तो उसके फोर पॉसिबल सोल्यूशन थे, बट हमें वहाँ पे ये नहीं पता था कि वो किस टाइप के सोल्यूशन है, वो होमोजीनियस है, वो नॉन होमोजीनियस है, है ना। तो यहाँ पे हमने अब ये पता किया कि होमोजीनियस है, नॉन होमोजीनियस है, ठीक है, किस तरीके से इक्वेशंस आएंगे, बट उनकी कंडीशंस के बारे में हमने यहाँ पे कुछ भी डिस्कस नहीं किया है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आई होप यहाँ से आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन क्या होता है, नॉन होमोजीनियस क्या होता है, होमोजीनियस क्या होता है, किस तरीके से इसे matrix फॉर्म में आप चेंज कर सकते हो, है ना। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ पे हम होमोजीनियस और होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है, उनकी कंडीशंस के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड नोटिफिकेशन के बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको वो तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। सो, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।